Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja and welcome back to my channel accounting master class, जहां पर आपको क्लास 11, 12th, BBA, B.COM, MBA के अकाउंटेंसी सब्जेक्ट की कंप्लीट लेक्चर वीडियो सीरीज मिलती है। तो अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। या अगर आपका कोई फ्रेंड, रिलेटिव, भाई बहन कोई भी अगर कॉमर्स स्ट्रीम का है तो ये चैनल आप उसे ज़रूर रिकमेंड कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने इन लेक्चर्स को बहुत ही डिटेल में बनाया है, बहुत ही डिटेल डिस्कशन किया है हर टॉपिक पर विद न्यूमेरिकल एंड नोट्स। तो इन लेक्चर्स वीडियो का ज़रूर फ़ायदा उठाइए और अगर कोई डाउट होना तो आप कमेंट सेक्शन में लिख भी सकते हैं, राइट? तो चलिए हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। This is the fourth lecture on the topic accounting ratio. इस लेक्चर में हम तीसरा जो टाइप का रेशियो था that was activity ratio, इसको डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से सब टॉपिक आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि ये Activity Ratio क्या होता है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, और आज के इस लेक्चर में हम चार रेशियोज डिस्कस करने वाले हैं। Inventory turnover ratio, debtor turnover ratio, creditor turnover ratio and working capital turnover ratio. हम देखेंगे कि ये चारों ही रेशियोज क्या होते हैं, उसका क्या मीनिंग है, क्या सिग्निफिकेंस है, क्या फॉर्मूला है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, और उसी पे बेस्ड हम एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम लगाएंगे हर रेशियो पर, राइट। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये जो बेल है इसको भी प्रेस कर लीजिएगा so that you get the notification when I upload my next video, right. तो चलिए फिर without wasting any time let's start today's lecture. Accounting ratio पे जो हमारा पहला लेक्चर था उसमें मैंने आपको बताया था कि हम इतने टाइप के रेशियोज कवर करेंगे, ठीक है। हम इसमें लिक्विडिटी रेशियो कवर कर चुके हैं, सॉल्वेंसी रेशियो भी कवर हो चुका है। इस लेक्चर में हम Activity Ratio डिस्कस करेंगे, ओके। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो रेशियो है Activity Ratio, इसके दूसरे नाम भी हैं। Activity Ratio को Performance Ratio भी कहा जाता है, या फिर इसको Efficiency Ratio या फिर Turnover Ratio भी कहा जाता है, ठीक है। इसका नाम क्या है? एफिशिएंसी। इसका मतलब क्या है? इस रेशियो की मदद से आपको ये पता चलता है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या अपने रिसोर्सेज को, अपने कैपिटल को इफिशिएंटली यूज कर रही है कि नहीं कर रही। जो रिसोर्सेज हैं ऑर्गेनाइजेशन के वो इफेक्टिवली और इफिशिएंटली यूज हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, इस रेशियो की वैल्यू को देखकर हम ये जज कर सकते हैं। इस रेशियो की वैल्यू जनरली हायर आए तो अच्छा है, ठीक है, क्योंकि अगर हायर है इस रेशियो की वैल्यू तो ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छे से अपने जो भी कैपिटल है, जो भी रिसोर्सेज हैं, उनको यूटिलाइज कर रही है। तो ऑर्गेनाइजेशन अगर अच्छे से अपने कैपिटल और रिसोर्सेज को यूज करेगा तो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर पाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स होगी और ज़्यादा सेल होगी यानी ज़्यादा प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन अर्न कर पाएगा। तो यानी ये जो रेशियो है एक तरीके से ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस को जज करने में हेल्प करता है, ठीक है, इसीलिए इसका नाम Performance Ratio भी है।
कि ऑर्गेनाइजेशन कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो परफॉर्मेंस तो इस बात पर डिपेंड कर रहा है ना कि ऑर्गेनाइजेशन कैसी एक्टिविटी कर रहा है। ऑर्गेनाइजेशन अगर अच्छे से एक्टिविटी करेगा, मतलब अपने रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज करेगा, इफिशिएंटली काम करेगा, तो क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, बेटर हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी। ठीक है, तो इसीलिए इस रेशियो का जो दूसरे नाम है that is activity ratio, performance ratio या इसे Efficiency Ratio भी कहते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहला जो रेशियो है जो हमें डिस्कस करना है that is inventory और Stock Turnover Ratio. अगला है इन्वेंट्री या Stock Turnover Ratio. तो इसका नाम क्या है, Stock Turnover Ratio. यानी इस रेशियो की वैल्यू को ये देख के पता चलता है कि ऑर्गेनाइजेशन का जो स्टॉक है, जो इन्वेंट्री है, वो कितनी तेजी से टर्नओवर हो रहा है। टर्नओवर मतलब कि वो कितनी तेजी से सेल्स में कन्वर्ट हो रहा है। ठीक है, क्योंकि हर ऑर्गेनाइजेशन चाहता है कि उसके पास जो स्टॉक है, चाहे वो रॉ मटेरियल हो, फिनिश गुड हो या सेमी फिनिश गुड हो, वो एक्युमुलेट ना हो, इकट्ठा ना हो। क्योंकि अगर स्टॉक इकट्ठा हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, ऑर्गेनाइजेशन का सामान बिक ही नहीं रहा है, सेल ही नहीं हो रही है, तो it's not a good sign. ठीक है, तो हर ऑर्गेनाइजेशन चाहता है कि जो भी इन्वेंट्री है ऑर्गेनाइजेशन की वो जल्द से जल्द किस में कन्वर्ट हो जाए, सेल्स में कन्वर्ट हो जाए। और सेल्स में कन्वर्ट होगी तो ऑटोमेटिकली किस में कन्वर्ट हो जाएगी, कैश या फिर क्रेडिट सेल अगर है तो डेटर्स पे कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, तो इस रेशियो की वैल्यू को देख के ये पता चलता है कि how many times the inventory was converted into sales during a period, यानी किसी पर्टिकुलर ड्यूरेशन में कितनी बार इन्वेंट्री जो है वो सेल्स में कन्वर्ट हुई। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताने जा रही हूँ, वो कॉन्सेप्ट ध्यान से समझिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगले जो तीनों रेशियोज हैं वहां पे ये कॉन्सेप्ट यूज होगा। The concept is actual divided by average. Organisation में एक्चुअल में अगर इन्वेंट्री का केस है तो एक्चुअल में इन्वेंट्री जो सोल्ड हुई है उसकी कॉस्ट क्या इनकर हुई है, divided by average inventory organisation में कितनी होती है। ठीक है, इन्वेंट्री के केस में आप इस तरीके से कहेंगे, बट ये जो लॉजिक है ना एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज, इससे हमें क्या पता चलता है, ये देखिए ये ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटी शो करता है कि एक्चुअल में क्या एक्टिविटी हुई डिवाइडेड बाय एवरेज एक्टिविटी या एवरेज कितना है ऑर्गेनाइजेशन में। ठीक है, तो ये जो लॉजिक है ना एक्चुअल डिवाइड बाय एवरेज, इसी से हम फॉर्मूला फॉर्मूला निकालेंगे तीनों ही, डेटर्स के केस में, क्रेडिटर के केस में, और ये जो इन्वेंट्री जो Inventory Turnover Ratio हम पढ़ रहे हैं, तीनों ही केस में हम इस लॉजिक को यूज करके फॉर्मूला निकालेंगे। ठीक है, क्या फॉर्मूला है, एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज। ठीक है, तो Inventory Turnover Ratio का फॉर्मूला निकालना है तो कैसे होगा, एक्चुअल मतलब जो इन्वेंट्री है जिसकी सेलिंग हो रही है उसको बनाने में लागत कितनी लगी है, तो इसको हम कहते हैं कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड। जो गुड सोल्ड हुए हैं, इन्वेंट्री सोल्ड हुई है, उसकी कॉस्ट क्या इनकर हुई है, तो that is cost of good sold divided by average inventory.
ठीक है, तो यही फॉर्मूला है Inventory Turnover Ratio का। तो Inventory Turnover Ratio से हम एस्टैब्लिश करते हैं रिलेशनशिप बिटवीन किसके किसके बीच में relationship, cost of goods sold and average inventory के बीच में। During a during a particular period, किसी पर्टिकुलर ड्यूरेशन में ऑर्गेनाइजेशन में जो इन्वेंट्री सोल्ड हुई है उसकी लागत डिवाइडेड बाय एवरेज इन्वेंट्री। देखिए फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है, तो the formula is cost of goods sold divided by average inventory, और जो आंसर आता है ना वो टाइम्स में आता है। ओके, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड अगर क्वेश्चन में डायरेक्टली दिया है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, बट हम जानते हैं कि रेवेन्यू, ध्यान से समझिएगा, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जिसे हम सेल्स भी कहते हैं, अगर आप सेल्स में से cost of goods sold minus कर दें तो ग्रॉस प्रॉफिट आता है ना। फिर से बोल रही हूँ, सेल्स में से cost of goods sold minus कर दें तो ग्रॉस प्रॉफिट आता था, ये हम पढ़ चुके हैं। तो इस लॉजिक को भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो अगर cost of goods sold directly नहीं दिया है, आपको प्रॉफिट का डेटा दिया है, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकालेंगे, revenue from operation divided by gross profit, ठीक है। और अगर ग्रॉस लॉस क्वेश्चन में दिया है तो आप यहाँ पे माइनस करने की जगह यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। Okay, cost of goods sold का एक और फॉर्मूला है, ये भी काफी बार यूज होता है, तो इसलिए समझ लीजिए क्या है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है opening inventory plus net purchase. अगर ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ परचेजिंग की है उसमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस जोड़िए और क्लोजिंग इन्वेंट्री को माइनस करिए, ठीक है, तो भी आता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो ये जो ये फॉर्मूला है ना, that is also very helpful, ये भी बहुत हेल्पफुल है और ये फॉर्मूला यूज होता है। वैसे काफी क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली भी दिया रहेगा, डायरेक्टली दिया रहेगा तो कोई मेहनत ही नहीं करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो Inventory Turnover Ratio है, इस रेशियो की वैल्यू को देख के क्या समझ में आता है? इस रेशियो से हमें ये पता चलता है कि ऑर्गेनाइजेशन अपने यहाँ पे जो इन्वेंट्रीज हैं, ठीक है, उनको कितनी इफिशिएंटली मैनेज कर पा रही है। इस रेशियो की वैल्यू से ये समझ में आता है। और अगर इस रेशियो की वैल्यू हाई है तो बहुत अच्छी बात है, ये ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन बहुत जल्दी अपने इन्वेंट्रीज को सेल्स में कन्वर्ट कर पाती है और सेल्स से अल्टीमेटली कैश में कन्वर्ट कर पाती है, ठीक है। बट इस रेशियो की वैल्यू बहुत हाई भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर बहुत हाई है इसका मतलब क्या है, ऑर्गेनाइजेशन में ओवर ट्रेडिंग हो रही है, बहुत तेजी से इन्वेंट्रीज आ रही हैं और वो सेल्स में कन्वर्ट हो रही हैं, तो इससे क्या होगा, वर्किंग कैपिटल की शॉर्टेज हो सकती है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। तो ये इंडिकेट करता है ये। और लो Inventory Turnover Ratio तो एकदम ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि लो Inventory Turnover Ratio ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन की जो इन्वेंट्री है वो सेल्स में कन्वर्ट ही नहीं हो पा रही है। ऑर्गेनाइजेशन में जो इन्वेंट्री है वो एकुमुलेट हो रही है, इकट्ठा हो रही है, वो सेल्स में नहीं कन्वर्ट हो पा रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ऑर्गेनाइजेशन का जो पैसा है वो इन्वेंट्री में अननेसेसरी का क्या हो रहा है, ब्लॉक हो रहा है, फंस रहा है पैसा, ठीक है। और यानी ऑर्गेनाइजेशन अपने जो इन्वेंट्रीज है उनको इनएफिशिएंटली मैनेज कर रही है, उनको मैनेज नहीं कर पा रही है। और ऑर्गेनाइजेशन ने बहुत ज़्यादा पैसा इन स्टॉक में लगा दिया है जो ब्लॉक हो गया है, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन की जो इन्वेंट्री है वो सेल में कन्वर्ट हो ही नहीं रही है।
इन्वेंट्री इकट्ठा होती जा रही है ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है। तो लो Inventory Turnover Ratio तो कभी नहीं होना चाहिए। तो there should be an optimum inventory level, optimum stock turnover ratio होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन का, बहुत हाई भी नहीं होना चाहिए और लो भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। वेरी हाई नहीं होना चाहिए, but high ratio is good, क्योंकि हाई रेशियो शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी स्टॉक हैं ये सेल में कन्वर्ट हो रहे हैं, राइट। एक क्वेश्चन करते हैं Inventory Turnover Ratio पे। इसमें आपको Inventory Turnover Ratio कैलकुलेट करना है। क्वेश्चन में आपको दिया है cost of goods sold, inventory in the beginning of the period, at the end of the year आपको दिया गया है। तो हम जानते हैं फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज, ठीक है, एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज। तो यहाँ पे इन्वेंट्री की बात हो रही है ना, तो एक्चुअल मतलब क्या है, एक्चुअल मतलब जो इन्वेंट्री सोल्ड हो रही है उसकी लागत कितनी लगी, ठीक है, तो that is cost of good sold. Average मतलब एवरेज इन्वेंट्री, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला समझ में आया, cost of good sold divided by average inventory. क्या ये दोनों आइटम आपको क्वेश्चन में दिए हैं? हाँ, आपको दिए गए हैं। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आपको दिया गया है 4,50,000, ये देखिए कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड 4,50,000 है। इन्वेंट्री आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली नहीं दी है, एवरेज इन्वेंट्री आपको ओपनिंग और क्लोजिंग दी है, तो दोनों को सम करिए, ठीक है, 1 लाख और 1,25,000 सम करिए, divide by 2, you will get average inventory. और फिर इसके बाद फॉर्मूले में पुट करिए तो आपको, और डिवाइड करिए तो आपका आ जाएगा 4 टाइम्स। तो आपका आ गया inventory turnover ratio is 4 times. Answer जो होता है ना टाइम्स में आता है इसका। चलिए देखते हैं अगला जो रेशियो है दैट इज ट्रेड रिसीवेबल या Debtor Turnover Ratio, ठीक है। तो सबसे पहले तो सवाल ये आता है कि ये ट्रेड रिसीवेबल होता क्या है। तो trade receivable is the amount receivable. Trade receivable वो अमाउंट है जो ऑर्गेनाइजेशन को रिसीव होने वाला है against the good sold. Organisation ने कोई गुड सोल्ड किए हैं या कोई सर्विस रेंडर की है, उसके बदले में जो भी ऑर्गेनाइजेशन को पैसा रिसीव होने वाला है that is called trade receivable, ठीक है। या फिर दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि अमाउंट रिसीवेबल, अमाउंट रिसीवेबल या अमाउंट जो आउटस्टैंडिंग है, वो पैसा जो अभी आउटस्टैंडिंग है जो कुछ समय में ऑर्गेनाइजेशन को रिसीव होगा, दैट इज ट्रेड रिसीवेबल, ठीक है। अब एक बात है बहुत ही खास, ध्यान से सुनिएगा, जो ट्रेड रिसीवेबल होता है ना, this is the sum of debtor plus bill receivable. ये जो ट्रेड रिसीवेबल होता है ये किसका किसका सम होता है, डेटर प्लस बिल रिसीवेबल का। ये हम लोग वैसे बैलेंस शीट वाली वीडियो में देख चुके हैं, ठीक है। अब देखते हैं इसका फॉर्मूला क्या है। तो यहाँ पे भी सेम वही लॉजिक यूज करेंगे। क्या लॉजिक बताया था, एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज, ठीक है, सेम यही लॉजिक है, इसी से फॉर्मूला निकालेंगे। अच्छा एक बात बताइए, ये जो डेटर्स हैं, डेटर का केस आता कब है?
ऑर्गेनाइजेशन में डेटर्स आते कब हैं? डेटर कौन होते हैं? जिनसे ऑर्गेनाइजेशन को पैसा रिसीव होना है। तो डेटर कब आते हैं? जब ऑर्गेनाइजेशन सेल करे, ठीक है, तभी तो डेटर आते हैं। बट ऑर्गेनाइजेशन कैश सेल नहीं, क्रेडिट सेल करे। अगर ऑर्गेनाइजेशन सेलिंग करती है क्रेडिट में, तब कौन आते हैं? डेटर आते हैं। तो एक्चुअल में हम क्या लिखेंगे? एक्चुअल में आएगा नेट क्रेडिट सेल। जब ऑर्गेनाइजेशन क्रेडिट पे सेल करेगी और उसमें भी नेट लगाएंगे। नेट क्रेडिट सेल का क्या मतलब है? नेट क्रेडिट सेल का मतलब है कि क्रेडिट सेल्स में ते, में से सेल्स रिटर्न माइनस करिए तो आपका आ जाएगा net credit sales, right, divided by average. Average मतलब, एवरेज मतलब opening trade receivable plus closing trade receivable divided by two, this is the average, ठीक है, समझ में आया? या फिर अगर आपको डेटर और बिल रिसीवेबल की डिटेल क्वेश्चन में दी है तो आप opening debtor plus closing debtor, opening bill receivable plus closing bill receivable को सम करेंगे और डिवाइड बाय टू, ठीक है, तो यहाँ से आप एवरेज निकालेंगे और इसको फिर उठा करके आप यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला बन गया, राइट, समझ में आ गया। ये देखिए यहाँ लिखा है net credit sale divided by average trade receivable. Credit sale क्या होता है? Credit sale minus sales return minus कर देंगे तो आपका आ जाएगा नेट क्रेडिट सेल। और एवरेज के लिए opening plus closing divide by two, ठीक है। तो फॉर्मूला रटने की जरूरत एकदम नहीं है, बहुत अच्छे से केवल ये लॉजिक याद, याद रखिए, एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज, ठीक है। अब ये जो Debtor Turnover Ratio है या जिसे रिसीवेबल Turnover Ratio कहते हैं, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इससे क्या समझ में आता है? तो ये शो करता है कि कितनी तेजी से ऑर्गेनाइजेशन के जो रिसीवेबल हैं, जो डेटर्स हैं, वो कितनी तेजी से कैश या कैश इक्विवेलेंट में कन्वर्ट होते हैं, कितनी तेजी से जो डेटर्स हैं वो कितनी तेजी से पेमेंट कर देते हैं, कितनी प्रॉम्प्टली उनसे पेमेंट कलेक्ट हो जाता है, ठीक है। ये ये शो करता है कि कितनी इफिशिएंटली ऑर्गेनाइजेशन इन डेटर से पैसा कलेक्ट कर लेती है, ठीक है। तो इस रेशियो की वैल्यू हाई आनी चाहिए, ठीक है, ऑब्वियसली हाई आनी चाहिए, क्योंकि अगर हाई है इसका मतलब क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन का जो पैसा है वो अननेसेसरी डेटर्स में ब्लॉक नहीं हो रहा है। ऑर्गेनाइजेशन के जो डेटर्स हैं वो बहुत ही प्रॉम्प्टली, बहुत ही जल्दी ऑर्गेनाइजेशन का जो भी पेमेंट है वो कर दे रहे हैं, ठीक है। लो Debtor Turnover Ratio तो एकदम नहीं होना चाहिए, क्योंकि लो रेशियो है इसका मतलब क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन अपने डेटर्स को इनएफिशिएंटली मैनेज कर रही है, ऑर्गेनाइजेशन अपने डेटर्स से पैसा नहीं निकलवा पा रही है। ऑर्गेनाइजेशन सेल तो कर रही है, क्रेडिट सेल कर रही है, और डेटर्स जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशन का पैसा नहीं दे रहे हैं, बहुत समय लगा रहे हैं। तो ये क्या अच्छी बात है? नहीं, ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इससे क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन का पैसा ब्लॉक हो रहा है और फिर ऑर्गेनाइजेशन को फिर कहीं और से फंड अरेंज करने पड़ेंगे अपनी नॉर्मल वर्किंग को कैरी ऑन करने के लिए, राइट।
तो चलिए आगे देखते हैं। Debtor Turnover Ratio के साथ आप एक और कॉन्सेप्ट है जो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, that is debt collection period, या जिसको एवरेज कलेक्शन पीरियड भी कहते हैं। यानी डेटर से पैसा कलेक्ट होने में एवरेज ऑर्गेनाइजेशन को कितना समय लगता है, ठीक है। तो ये हम निकाल सकते हैं। अगर हमें डेज के टर्म में निकालना हो तो हम क्या करेंगे, 365 डिवाइडेड बाय जो रेशियो अभी हमने कैलकुलेट किया था Debtor Turnover Ratio, ठीक है। अगर हम 365 को इस रेशियो से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा नंबर ऑफ डेज के टर्म में कि ऑर्गेनाइजेशन को कितना समय लगता है अपने डेटर से फंड को कलेक्ट करने में, एवरेज कितना समय लगता है, ठीक है। और अगर हमें मंथ के टर्म में चाहिए तो हम 12 divided by debtor turnover ratio करेंगे तो हमारा मंथ्स के टर्म में आ जाएगा कि ऑर्गेनाइजेशन को अप्रोक्सीमेट कितना समय लगता है अपने डेटर से पैसा कलेक्ट करने में। इस कॉन्सेप्ट को क्या कहते हैं, डेट कलेक्शन पीरियड। ये भी काफी एग्जाम में पूछा जाता है। ओके, चलिए क्वेश्चन करते हैं। आपको कैलकुलेट करना है ट्रेड रिसीवेबल या कह लीजिए Debtor Turnover Ratio कैलकुलेट करना है। आपको एवरेज कलेक्शन पीरियड भी कैलकुलेट करना है। क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या दी है, आपको नेट क्रेडिट सेल्स दिया है किसी पर्टिकुलर ईयर का, डेटर्स दिए हुए हैं और बिल रिसीवेबल आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो चलिए यहाँ पे काफी इंफॉर्मेशन डायरेक्टली दी है, तो हम Debtor Turnover Ratio का फॉर्मूला जानते हैं। क्या फॉर्मूला है, सबसे पहले याद रखिए एक्चुअल डिवाइड बाय एवरेज। और डेटर का कॉन्सेप्ट कब आता है, जब ऑर्गेनाइजेशन क्या करे, नेट क्रेडिट सेल करे। क्रेडिट में सेल करेगा तभी तो डेटर आएंगे। तो नेट क्रेडिट सेल क्या आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली दी है? हाँ, ये तो क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली दी है, देखिए 6 लाख डायरेक्ट दिया है, ठीक है। तो आप इसको 6 लाख पुट करेंगे। फिर उसके बाद क्या आता है, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल, इसी से डिवाइड करते थे ना, तो क्या एवरेज ट्रेड रिसीवेबल क्वेश्चन में डायरेक्टली दिया है? तो मैंने बताया था trade receivable is the sum of debtor and bill receivable का सम होता है, ठीक है। और यहाँ पे कोई ओपनिंग और क्लोजिंग नहीं दिया है, तो इसका मतलब क्या है, ये एवरेज है। ये जो फिगर्स आपको दिया है ना, ये एवरेज है। तो आप सिंपली क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे। तो आप 50,000 प्लस 50,000 ऐड करेंगे तो आया 1 लाख, फिर इनको डिवाइड करेंगे, you will get 6 time. तो यानी जो Debtor Turnover Ratio है दैट इज 6 टाइम। यहाँ पर डेट कलेक्शन पीरियड भी आपको कैलकुलेट करने के लिए कहा गया है। तो डेट कलेक्शन पीरियड के लिए क्या करेंगे, अगर मंथ के टर्म में निकालना है तो 12 डिवाइडेड बाय दिस रेशियो, यानी 12 डिवाइडेड बाय 6, तो आ गया 2 महीने। यानी ऑर्गेनाइजेशन को एवरेज 2 महीने का समय लगता है अपने डेटर से फंड कलेक्ट करने में। और अगर आपको डेज के टर्म में निकालना है तो आप 365 से डिवाइड करेंगे 6 को, ठीक है, तो आ जाएगा 61 डेज। यानी ऑर्गेनाइजेशन को अगर डेज के टर्म में है तो 61 डेज लगते हैं अपने डेटर से फंड कलेक्ट करने में, राइट। आई होप आपको ये न्यूमेरिकल समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अगला जो रेशियो है that is creditors turnover ratio. नाम क्या है, क्रेडिटर्स Turnover Ratio, या जिसको ट्रेड पेबल भी कहते हैं।
तो सबसे पहले तो ये ट्रेड पेबल होता क्या है? तो ट्रेड पेबल ये वो अमाउंट पेबल है जो ऑर्गेनाइजेशन को करने हैं for purchase of goods. Organisation ने कोई गुड्स परचेज किए हैं या कोई सर्विस रिसीव की है, उसके बदले में जो भी अमाउंट ऑर्गेनाइजेशन को देना है, जो भी अमाउंट पेबल है, that is called trade payable. ठीक है, अब ये जो ट्रेड पेबल है वैसे डिस्कस हो चुका है, बट ट्रेड पेबल दो चीजों का सम होता है। किसका सम होता है? क्रेडिटर्स का प्लस बिल पेबल का। ठीक है, जैसे हमने देखा था ना वहां पे ट्रेड रिसीवेबल डेटर्स का और बिल रिसीवेबल का सम होता है, वैसे ये जो ट्रेड पेबल होता है ये क्रेडिटर्स का और बिल पेबल का सम होता है। हम पेमेंट किसको करते हैं? क्रेडिटर को करते हैं ना, तो इसलिए क्रेडिटर प्लस बिल पेबल का सम होता है, राइट। तो ये ट्रेड पेबल का जो अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो यहाँ पे भी सेम वही लॉजिक यूज होगा। कौन सा लॉजिक बताइए, अभी कौन से लॉजिक की मैं बात कर रही हूँ? एक्चुअल डिवाइडेड बाय एवरेज, इसी लॉजिक को यूज करेंगे। ठीक है, तो एक्चुअल मतलब, एक्चुअल मतलब है कि देखिए यहाँ पे क्रेडिटर का केस कब आता है? क्रेडिटर का केस तब आता है जब ऑर्गेनाइजेशन क्या करे, परचेज करे। ठीक है, तभी क्रेडिटर की बात होती है। पर परचेज किस पे करे? क्रेडिट पे करे, और वो भी नेट। ठीक है, तो नेट क्रेडिट, तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा? नेट क्रेडिट परचेज, ऑर्गेनाइजेशन जब क्रेडिट पे परचेज करे, ठीक है, divided by average payable, divided by average payable, तो इनको डिवाइड करेंगे, you will get creditor turnover ratio. तो इसका फॉर्मूला बन गया। ठीक है, तो रटने की एकदम जरूरत नहीं है, फॉर्मूला यू कैन डिराइव। तो इसमें ये बस कॉन्सेप्ट याद रखिए, एक्चुअल डिवाइड बाय एवरेज। तो ये जो ट्रेड पेबल है इसका कॉन्सेप्ट तब आता है जब, जब ऑर्गेनाइजेशन क्रेडिट पे परचेज करे। तो फॉर्मूला क्या है? Net credit purchase divided by average payable. यहाँ पर भी हम जैसे वहां पे हमने एवरेज कलेक्शन पीरियड कैलकुलेट किया था डेटर के केस में, यहाँ पे हम एवरेज पेमेंट पीरियड कैलकुलेट कर सकते हैं। इस, जो इसकी जो वैल्यू आएगी इससे ये पता चलेगा कि ऑर्गेनाइजेशन को कितना क्रेडिट पीरियड मिलता है अपने क्रेडिटर से। ठीक है, क्रेडिटर्स को पेमेंट करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन को कितना क्रेडिट पीरियड मिलता है। जो इस रेशियो की वैल्यू अगर हाई है तो ठीक है, इट्स अ गुड साइन। अगर ऑर्गेनाइजेशन में ये जो Creditor Turnover Ratio है इसकी जो वैल्यू निकालते हैं, अगर ये वैल्यू हाई आती है तो ये अच्छी बात है। ये ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही जल्दी पेमेंट कर देता है अपने क्रेडिटर्स को। ठीक है, इससे क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन की क्रेडिट वर्दीनेस बढ़ती है। अगले बार वो क्रेडिटर ना नहीं कहेगा, ऑर्गेनाइजेशन बहुत आसानी से अगले बार भी रॉ मटेरियल उस क्रेडिटर से खरीद सकता है। ठीक है, और ऑर्गेनाइजेशन के पास इतने फंड्स हैं तभी तो जल्दी पेमेंट कर रहा है, तो इट्स अ गुड साइन। तो हाई Turnover Ratio अच्छी बात है, बट लो Turnover Ratio है तो ये शो करता है यानी ऑर्गेनाइजेशन कुछ क्राइसिस में है तभी तो अपने क्रेडिटर्स को पेमेंट नहीं कर पा रहा है। और इससे क्या होता है, क्रेडिटर्स का फिर फेथ खत्म होता जाता है ऑर्गेनाइजेशन पे। तो लो Turnover Ratio नहीं होना चाहिए, Turnover Ratio जनरली हाई होना चाहिए, राइट।
चलिए देखिए इसका फॉर्मूला जो अभी मैंने डिस्कस किया है, तो फॉर्मूला क्या है, net credit purchase divided by average trade payable, right. Average trade payable directly दिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दिया है तो ओपनिंग और क्लोजिंग को सम करके डिवाइड बाय टू करिएगा, ठीक है। और अगर क्रेडिटर्स और बिल पेबल की डिटेल दी है तो ओपनिंग और क्लोजिंग क्रेडिटर को ऐड करिएगा, बिल पेबल ओपनिंग क्लोजिंग को ऐड करिएगा, डिवाइड बाय टू करिएगा, ठीक है। एवरेज पेमेंट पीरियड निकालना है तो सेम वही लॉजिक यूज करेंगे, मंथ के टर्म में निकालना है तो न, तो 12 डिवाइडेड बाय दिस रेशियो, ये जो रेशियो आप कैलकुलेट कर रहे हैं Creditor Turnover Ratio, इससे डिवाइड करेंगे तो मंथ के टर्म में आ जाएगा। अगर आपको डेज के टर्म में निकालना है तो 365 डिवाइडेड बाय दिस रेशियो, तो आपका आ जाएगा एवरेज पेमेंट पीरियड। एक क्वेश्चन करते हैं तो ये कॉन्सेप्ट और अच्छे से समझ में आएगा। आपको कैलकुलेट करना है ट्रेड पेबल या Creditor Turnover Ratio कैलकुलेट करना है, एवरेज पेमेंट पीरियड भी कैलकुलेट करना है डेज के टर्म में। आपको इन्फॉर्मेशन क्या दी है, आपको बताया total purchase, cash purchase, purchase return, ये बताया गया है। Creditor beginning and end of the period बताया गया है, ठीक है। तो चलिए करना शुरू करते हैं। तो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है net credit purchase divided by average trade payable, ठीक है। तो नेट क्रेडिट परचेज ये कैसे निकलेगा, तो देखिए ऑर्गेनाइज इसमें दिया गया है क्वेश्चन में टोटल परचेज दी है, तो टोटल परचेज में से अगर हम कैश परचेज माइनस कर दें तो हमारी क्रेडिट परचेज आ जाएगी। तो ध्यान से सुनिए, फिर से बोल रही हूँ, टोटल परचेज में से कैश परचेज माइनस कर दें तो क्रेडिट परचेज आ जाएगा, और फिर क्रेडिट परचेज जो आ गया है उसमें से परचेज रिटर्न माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा, नेट क्रेडिट परचेज, ठीक है। तो यानी हमें क्या करना है, टोटल परचेज में से कैश परचेज माइनस करो, परचेज रिटर्न माइनस करो, then you will get net credit purchase, ठीक है। तो एट लाख फिफ्टी थाउजेंड में से आप क्या माइनस करेंगे, एट्टी और forty eighty thousand and forty thousand minus करेंगे तो आपका आ जाएगा सेवन लाख थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो हमारा नेट क्रेडिट परचेज आ गया। और ये जो क्रेडिटर्स का ओपनिंग क्लोजिंग दिया गया है तो आप इनको सम करिए डिवाइडेड बाय टू, 1,60,000 और 1,20,000, इन दोनों को सम करिए डिवाइड बाय टू तो आएगा one lakh twenty thousand, one lakh forty thousand. आप फिर इनको डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 5.21 टाइम्स, ठीक है। बहुत आसान था, ठीक है। तो ये आ गया। फिर अब आपको क्या निकालना है, एवरेज पेमेंट पीरियड। तो एवरेज पेमेंट पीरियड डेज के टर्म में निकालना है तो 365 डिवाइडेड बाय 5.21, ये जो रेशियो ऊपर कैलकुलेट किया है इससे डिवाइड करिए तो आपका आ गया 70 डेज, यानी ऑर्गेनाइजेशन अप्रोक्सीमेटली 70 डेज में अपने क्रेडिटर को पेमेंट कर देती है। ओके, चलिए आई होप आपको ये न्यूमेरिकल समझ में आ गया होगा। अगला देखते हैं वर्किंग कैपिटल Turnover Ratio, ठीक है। सबसे पहले तो सवाल ये आता है ये वर्किंग कैपिटल होता क्या है।
वर्किंग कैपिटल क्या है? वर्किंग नाम से ही है, समझ में आ रहा है। वर्किंग कैपिटल मतलब ऑर्गेनाइजेशन की डे टू डे वर्किंग के लिए जो कैपिटल रिक्वायर्ड है, जो पैसा रिक्वायर्ड है, that is called working capital. ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन की डे टू डे वर्किंग के लिए, डे टू डे ऑपरेशन के लिए जो पैसा रिक्वायर्ड है, जो कैपिटल रिक्वायर्ड है, उसी को वर्किंग कैपिटल कहते हैं, राइट। वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला क्या होता है? वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला होता है current asset minus current liability. ये पढ़ा होगा आपने। वर्किंग कैपिटल क्या है? Current asset minus current liability. कभी सोचा है फॉर्मूला आया कहाँ से? आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था। अच्छा, इसका फॉर्मूले का डेरिवेशन बताती हूँ, ध्यान से समझिएगा। इलेवेंथ क्लास में हमने पढ़ा था अकाउंटिंग इक्वेशन। अकाउंटिंग इक्वेशन याद है ना? कैपिटल प्लस क्या था accounting equation? Capital plus liability equals to asset, यही तो था अकाउंटिंग इक्वेशन। ठीक है, तो अगर मैं कैपिटल को इधर रखूं तो कैपिटल इक्वल्स टू क्या हो गया? एसेट माइनस लायबिलिटी, ये है। अब ये जो ऑर्गेनाइजेशन का जो कैपिटल है वो किस चीज में ऑर्गेनाइजेशन इन्वेस्ट करती है? तो याद रखिए कैपिटल जो है ऑर्गेनाइजेशन का या तो long term asset, fix asset में यूज होता है, या फिर ऑर्गेनाइजेशन के जो डे टू डे वर्किंग है, ठीक है, जो शॉर्ट टर्म एसेट है, ठीक है, जो डे टू डे वर्किंग है, जो करंट एसेट है, उनमें ऑर्गेनाइजेशन इन इस कैपिटल को इन्वेस्ट करती है। ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशन का जो कैपिटल है इन दो चीजों में यूज होता है, या तो फिक्स एसेट में यूज होता है, नहीं तो करंट एसेट जो शॉर्ट टर्म शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए यहाँ पे यूज होता है। ठीक है, तो अगर ये जो वर्किंग कैपिटल है ये क्या है, एक तरीके से शॉर्ट टर्म कैपिटल है, डेली का कैपिटल है जो चाहिए ऑर्गेनाइजेशन को अपने वर्किंग करने के लिए। तो अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये फॉर्मूला क्या है, capital equals to asset minus liability. ठीक है, अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें यानी वर्किंग कैपिटल की बात करें, डेली के लिए जो कैपिटल चाहिए, तो यहाँ पर हम शॉर्ट टर्म लिख रहे हैं तो यहाँ पे भी शॉर्ट टर्म लिखें। तो एसेट जो शॉर्ट टर्म के लिए जो होता है that is called current asset, उसको करंट एसेट ही तो कहते हैं। और लाइबिलिटी जो शॉर्ट टर्म के लिए होती है उसे क्या कहते हैं, करंट लाइबिलिटी। तो यहीं से फॉर्मूला निकला है, working capital equals to current asset minus current liability. ठीक है, ये बात समझ में आई। तो ये जो फॉर्मूला है ना, ये अकाउंटिंग इक्वेशन से ही निकला हुआ है वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला। तो समझ में आ गया वर्किंग कैपिटल क्या होता है, इसका फॉर्मूला क्या है। तो चलिए आगे देखते हैं वर्किंग कैपिटल। देखिए अब ये जो वर्किंग कैपिटल Turnover Ratio है, ये रेशियो क्या शो करता है? ये रेशियो ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन कितनी तेजी से अपना जो भी वर्किंग कैपिटल है, जो डे टू डे ऑपरेशन के लिए जो फंड है, जो कैपिटल है, उससे कितनी तेजी से उसको सेल्स में कन्वर्ट कर पाती है। ठीक है, तो वर्किंग कैपिटल कितनी तेजी से सेल्स में कन्वर्ट होता है, ये ये जो रेशियो है ये ये शो करता है। ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन कितनी इफेक्टिवली, कितनी एफिशिएंटली अपने वर्किंग कैपिटल को यूज करती है ताकि वो सेल्स कर पाए। ठीक है, ये रेशियो ये इंडिकेट करता है।
और हम पढ़ चुके हैं इस रेशियो की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ज़्यादा हो तो अच्छा है, ठीक है। अगर ये इस रेशियो की वैल्यू ज़्यादा है तो ये ये इंडिकेट करती है कि ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छे से अपने वर्किंग कैपिटल को यूटिलाइज कर रहा है और उसको सेल्स में कन्वर्ट कर पा रहा है। तो चलिए इसका फॉर्मूला देखते हैं कि किस तरीके से working capital turnover ratio calculate करेंगे। तो नाम क्या है, वर्किंग कैपिटल Turnover Ratio. इसका मतलब क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन कितनी तेजी से अपने वर्किंग कैपिटल को सेल्स में कन्वर्ट कर पा रही है, यही तो जज करते हैं इस रेशियो से, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, net sales divided by working capital, ठीक है। तो लॉजिक याद रखिएगा कि वर्किंग कैपिटल टर्नओवर से पता चलता है कि कितनी तेजी से वर्किंग कैपिटल को ऑर्गेनाइजेशन सेल में कन्वर्ट कर पा रही है। तो net sale divided by working capital, right. फिर आप इनको डिवाइड करेंगे तो आंसर जो है टाइम्स में आएगा, ओके। और वर्किंग कैपिटल मैं बता चुकी हूँ, वर्किंग कैपिटल होता है current asset minus current liability. अगर आपको क्वेश्चन में नेट सेल्स दी हुई है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर नेट सेल्स नहीं दी है ना तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। तो इसका एक और फॉर्मूला है cost of goods sold divided by working capital, right. चलिए एक क्वेश्चन करते हैं, समझ में आ जाएगा और अच्छे से ये कॉन्सेप्ट। करंट एसेट क्या है, करंट एसेट आपको क्वेश्चन में दिया गया है 12 लाख, करंट लायबिलिटी आपको क्वेश्चन में दी गई है, क्रेडिट सेल्स दी गई है, कैश दिया गया है, सेल्स रिटर्न दिया गया है। आपको working capital turnover ratio calculate करना है। तो वर्किंग कैपिटल Turnover Ratio का फॉर्मूला हम जानते हैं, वो क्या होता है, net sales divided by working capital, ठीक है। अब क्वेश्चन में देखिए नेट सेल्स क्या आपको क्वेश्चन में दी है, क्वेश्चन में नेट सेल्स डायरेक्टली नहीं दी है, आपको क्रेडिट सेल और कैश सेल दी है और सेल्स रिटर्न दिया है। तो आप क्या करेंगे, कैश ऑर्गेनाइजेशन कैश में कितनी सेल कर रही है, क्रेडिट में कितनी सेल कर रही है, इन दोनों को आप क्या करेंगे, जोड़ेंगे और उसमें सेल्स रिटर्न माइनस करेंगे, ठीक है। तो कैश सेल क्रेडिट सेल जोड़ा, क्वेश्चन में दिया है 5,20,000 और 24 लाख आपको दिया गया है, इनको जोड़ेंगे और इसमें सेल्स रिटर्न माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा नेट सेल्स, ठीक है। नेट सेल्स कितना आया, 28,80,000, ये आ गया आपका। और जो वर्किंग कैपिटल है ये क्या हम जानते हैं, वर्किंग कैपिटल देखिए क्वेश्चन में डायरेक्टली नहीं दिया है। वर्किंग कैपिटल के लिए हम फॉर्मूला जानते हैं current asset minus current liability, ठीक है। तो करंट एसेट क्वेश्चन में दिया हुआ है 12 लाख, करंट लायबिलिटी क्वेश्चन में दी है 2,40,000, उठा के पुट करिए, माइनस करेंगे, you will get 9,60,000। अब इस 9,60,000 को आप यहाँ पे पुट करेंगे वर्किंग कैपिटल में और नेट सेल आपने निकाला है 28,80,000, दोनों को डिवाइड करेंगे, you will get 3 time. इसका मतलब क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन जो है बहुत ही फास्ट अपने वर्किंग कैपिटल को सेल्स में कन्वर्ट कर पा रही है। तो इस तरीके से ये न्यूमेरिकल किया जाएगा। I hope आपको ये न्यूमेरिकल अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए आज हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। तो so this was all about this lecture. Thank you and have a good day. See you in next lecture. God bless you.